ज़िए आपके खाते से आपके अनुमती के बगैर आपका बैलेंस कट गया है या किसी लिंक को भेज कर आपके साथ साथ साइबर फ्रॉड कारिक किया गया है या जाने अन जाने में आपके बैंक अकाउंट पे कोई साइबर फ्रॉड स्टर का अटेक हुआ है तो इस तिती मे Cybercrime Helpline पर जाएंगे तो आपको एक message के जरीए link प्राप्त होगा और इस link में आपको आपके transaction details भरने हैं जिससे आपका पैसा आपके account से जिस भी account में debit किया गया होगा वो freeze कर दिया जाएगा आप जितनी जल्दी ये 1930 पर जाके इस crime को report करेंगे उतनी जल्दी आपका पैसा freeze होगा और आपके account में वापिस आने की इसकी प्रबल संभावना रहेगी तो 1930 पर अपना cybercrime जल्द से जल्द report करेंगे धन्यवाद ज़िए आपके खाते से आपके अनुमती के बगैर आपका balance कट गया है या किसी link को भेज कर आपके साथ cyber fraud कारिक किया गया है या जाने अन जाने में आपके bank account पे कोई cyber fraudster का attack हुआ है तो इस तिती में आपको घबराने की पताई जरूरत नहीं है वो government की cybercrime help line 1930 में इसको report क करने की जिरूरत है आप इस 1930 cybercrime help line पे जाएंगे तो आपको एक message के जरीए link प्राप्त होगा और इस link में आपको आपके transaction details भरने है जिससे आपका पैसा आपके account से जिस भी account में debit किया गया होगा वो freeze कर दिया जाएगा आप जितनी जल्दी ये 1930 पर जाके इस crime को report करेंगे उतनी जल्दी आपका पैसा freeze होगा और आपके account में वापिस आने की इसकी प्रबल संभावना रहेगी तो 1930 पे अपना cybercrime जल्द से जल्द report करेंगे धन्यवाद ज़िए आपके खाते से आपके अनुमती के बगैर आपका balance कट गया है या किसी link को भेज कर आपके साथ cyber fraud कारिद किया गया है या जाने अन जाने में आपके bank account पे कोई cyber fraudster का attack हुआ है तो इस तिती में आपको घबराने की कता ही जरूरत नहीं है वो government की cybercrime helpline 1930 में इसको report करने की जिरूरत है आप इस 1930 cybercrime helpline पे जाएंगे तो आपको एक message के जरीए link प्राप्त होगा और इस link में आपको आपके transaction details भरने है जिससे आपका पैसा आपके account से जिस भी account में debit किया गया होगा वो freeze कर दिया जाएगा आप जितनी जल्दी ये 1930 पर जाके इस crime को report करेंग कि उतनी जल्दी आपका पैसा freeze होगा और आपके account में वापिस आने की इसकी प्रबल संभावना रहेगी तो 1930 पे अपना cybercrime जल्द से जल्द report करिए धन्यवार ज़िए आपके खाते से आपके अनुमती के बगैर आपका balance कट गया है या किसी link को भेज कर आपके साथ cyber fraud कारि जरूरत नहीं है वो government की cybercrime helpline 1930 में इसको report करने की जरूरत है आप इस 1930 cybercrime helpline पे जाएंगे तो आपको एक message के जरीए link प्राप्त होगा और इस link में आपको आपके transaction details भरने है जिससे आपका पैसा आपके account से जिस भी account में debit किया गया होगा वो freeze कर दिया जाएगा आप जि जल्दी आपका पैसा freeze होगा और आपके account में वापिस आने की इसकी प्रबल संभावना रहेगी तो 1930 पे अपना cybercrime जल्द से जल्द report करिए धन्यवाद